आप सत्का स्वागत करता हूँ विलंब से बात आई इसकी मैं थोड़ी छमा चाहता हूँ दो तीन चार बड़े वैसे तो हमने काफी निर्णे आज किये हैं इस केविनेट की बेठक में जिसके माध्यम से दूर दरश्टी से दूरगामी दरश्टी से स्ट्रेट के लिए वो कुछ उल्लास के और अच्छे भी निर्णे हुए हैं जैसे फूट सेप्टी नियम लागू होने के बाद खुले में मांस या अंडे की दुकान चलाना यह सरकार भरस सरकार ने भी इसमें दिशानिर्दे जारी किये हुए हैं इस चीज को कड़ाई से लागू करने के लिए ह रहा है और चुकि इस दिसा में योगी प्रकार से जन्जागरन भी हो जाए और जो इनको यह बिजनेस करना उन तो उसके दाइरे भी बता दिये जाए कैसे करना है क्या करना है उनको भी इन सारी बातों के अवर्णेस के साथ लेकिन सासन के इस तर पर हमने निर्णे किया है कि यह चीजों को लेकर के जन्ता की सुरक्षा भी जरूरी है और जिनको जिनका व्योवसाय करना है या जिनको इसको खातिपदार के उप्योग मिलेना है तो वो उनकी जान भी जोखम में निडाले एक निड़े हमने किया है कि हर जिले के अंदर युवाओं के लिए एक एक्सिलेंस कालेज बनाया जाए जो सभी प्रकार की नई शिक्षानिती के वाद देम सभी कोर्स की वो पड़ाई वहां हो सके लगबग बावन कालेजों का चैन हम कर रहे हैं अगले सपर से इस सभी कालेज चालू करेंगे जिसमें सभी प्रकार के कोर्स अगर वो डिग्री है तो पीजी होंगे बस की विवस्था होगी और प्रदानमंत्री एक्सिलेंस कालेज के नाम से उनको जाना जाएगा एक नेड़ा हमने किया कि यह जो डिग्री मार्शीट और यह सब डाकुमेंट्स को अवेरने के लिए बच्चे परिसान होते हैं कई बार जाने आने के लिए सारी जंजेट होती है कई बार नकली लोग बना लेते हैं तो डीजी लाकर चालू करा रहे हैं हमारे सभी प्राइवेट उनिस्ट्री सभी कालेजों में दस्तावेजी करन के अधार पर हरे कोई किसी को चेक भी कर सकेगा और उनका अपना दस्तावेज का वो सुरक्षत एक डाटा भी बनेगा सरकारी सोला उनिस्ट्री बावन प्राइवेट उनिस्ट्री सभी में इसको लागू करने के समन्ना आज इनकी किया एक आधतन अपराधी जो बारबार अपराध करता हो छूड जाते हैं इनके लिए होम डिपार्टमेंट से कहा है तो चार सो सेटी सटी सटी सुन चालीस के अंतरगत सी आरपी सी में इन पर दंडात्म कारवई करते वे उनकी जमानत भी होगी तो जमानत निरस्त करा है ताकि क्राहिन पर कंट्रोल करने के जिसाने लाइन ओर्डर के दुस्ट्री जादा उसमें उनको अपनी उप्योग करना चाहिए उस नाते से हम कोशिश करेंगे कि ये लेकिन कुछ-कुछ जिलो में अलग-अलग स्थिती भी है तो एक युरानिमस सज्ञानतिक रूप से तो हम सहमत है लेकिन अगर ऐसा लगता है कि जहां कोई परमीशन की जरुत फ्यंदु पत्ता संग्रण के लिए 3000 की प्रती बोरा की जो हमारी सीमा थी अब उसको 4000 प्रती बोरा करने के आदिस इसको जाड़ी करने के लिए बता जेगा एक साइबर तेहसिल का दाइरा भी एक जनवरी 2024 से कोई भी अपना दस्तारेज का पंजेगन कराता रथा रजिस्ट्री कराता है तो अलग से नामांत्रण कराने के लिए जाए वो परेसान हो इसके बजाए जैसे रजिस्टाराफिस में रजिस्ट्री कराएंगे उसी समय उसकी सारी प्रोसेस नामांत्रण की भी हो जाए तो एक सरली करण है जिसके माध्यम से एक अल्रेडी दस्तारिज बन रहा है तो बार बार आपके विवागों में नहीं जाना चाहिए इसी अपक्साइब कोई इस सीमा का उलंगन करेगा तो उसके लिए कारवे करेगा कर दिसे अपक्ना चाहिए करेगा